नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का ये वीडियो समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी के लिहाज से रणनीतिक रूप से बेहद ही अहम होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं एक ऐसे विषय पर जो संभवतः तैयारी के लिहाज से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि ये वो चीज है जो कि आपकी तैयारी की पूरी दशा और दिशा को बदलने का मादा रखती है। क्या है इसमें, वो हम लोग सारी बात करेंगे। दरअसल आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं न केवल इस पर कि समीक्षा अधिकारी की परीक्षा में विभिन्न विषयों का क्या वेटेज रहता है, उसके साथ ही साथ जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि Notification को लेकर के क्या संभावना बन रही है, तो उस पर पहले हम लोग बात कर लें, उसके बाद हम लोग विस्तार से सारी रणनीति पर बात करेंगे कि रणनीति क्या हो सकती है समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी के लिए। और पहले इस चीज को देख लेते हैं कि ये कल का एक कार्यालय ज्ञाप है जो कि ज्ञात हुआ है आरटीआई के रेफरेंस में लोक सेवा आयोग द्वारा, और लोक सेवा आयोग ने स्वयं ही इस बात की पुष्टि कर दी है कि आगामी समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा हेतु अधियाचन प्राप्त हो गया है, विज्ञापन संबंधी कार्यवाही की जा रही है, यथा समय विज्ञापन जारी किया जाएगा। यथा समय क्या होगा, यह इस पर संशय और संदेह की स्थिति पर विराम लगा दीजिए आप लोग, उससे कोई फायदा नहीं है। आपको समझना बस ये है कि कार्रवाई जब की जा रही है तो मतलब जल्दी ही आपको ये Notification देखने को मिल जाएगी। और उससे ज्यादा महत्वपूर्ण बात वास्तव में ये है, केवल Notification देखते रहने से कुछ नहीं काम बनेगा, उससे ज्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि इस परीक्षा की तैयारी कैसे कर सकते हैं हम लोग। और इस क्रम में एक बुनियादी वीडियो जो मैंने अपने पिछले वाले वीडियो जो है हमारा जो परसों रिलीज किया गया था, आप यदि इस वीडियो को देख रहे हैं तो इससे पहले आप उस वीडियो को देख लीजिए तो आपकी समझ और स्पष्ट हो पाएगी। हालांकि आज का ये जो वीडियो है उसमें हम लोग बात करने जा रहे हैं कि विभिन्न विषयों से विभिन्न वर्ष में कितने अंक का पूछा जाता है, उसके साथ ही साथ उससे रिलेटेड कुछ निष्कर्ष जो हम लोग निकाल सकते हैं कि इस आधार पर कौन सा विषय ज्यादा महत्वपूर्ण है, कौन सा कम महत्वपूर्ण है और कैसे हम लोग किस विषय में क्या-क्या करेंगे, उस तरीके से आगे हम लोग बढ़ने जा रहे हैं। और उसके बाद ये हमारा आरंभिक वीडियो, इसके बाद हम लोग इस पर भी बात करेंगे कि ये जो हिस्ट्री है तो उसमें एंशिएंट में क्या महत्वपूर्ण है, मेडिवल में क्या, उनसे पर्टिकुलरली कितने कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन ये हमारे अपकमिंग वीडियोज में होगा। फिलहाल हम लोग देखते हैं कि विभिन्न विषयों में कितना नंबर का पूछा जाता है। इसमें यदि बात करें तो आपको पता है कि हमारे पास रेफरेंस के रूप में केवल पांच वर्ष के ही पेपर को हम लोग ले रहे हैं, जिसमें 2021 का, 2016 की पुनर्परीक्षा, 2017 की प्रारंभिक परीक्षा, 2016 की कैंसल्ड या निरस्त परीक्षा और साथ ही साथ 2014 की परीक्षा भी हम लोग ले रहे हैं। उस क्रम में आप देखिए तो यहां पर एंशिएंट हिस्ट्री से दो जीरो छह सात नौ इस प्रकार से यहाँ पर पूछे गए हैं। उसी प्रकार मिडीवल से देखेंगे चार चार छह छह एक। तो अगर इन शॉर्ट समझें तो एंशियंट और मिडीवल अगर इन दोनों में आप देखें तो इसमें दरअसल एक बराबरी का ही विषय है ये, यानी ऐसा नहीं है कि यहाँ पर ये जो एंशियंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है मिडीवल, ये कहना एकदम दुर्लभ है, क्योंकि यहाँ पर ये आसान नहीं है कहना, क्योंकि यहाँ पर जो विषय जितने अंक का पूछा जा रहा है उस हिसाब से प्रथम दृष्टया आपको ये लग सकता है कि मिडीवल जो है वो एंशियंट से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, परंतु उसके साथ में आप ये भी देख लीजिए कि यहाँ पर एक वर्ष जो है ये एंशियंट से नौ प्रश्न पूछे गए और मिडीवल से एक, तो यानी कि यहाँ पर इन दोनों में लगभग बराबर की स्थिति रहती है, कौन सा महत्वपूर्ण है ये कहना मुश्किल है। परंतु जब आप मॉडर्न से इसको कंपेयर करेंगे, मॉडर्न हिस्ट्री से, तो यहाँ पर आप देखेंगे छह नंबर छह चार दो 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 जीरो, और ये भी मॉडर्न जो है वो आप जो आपका बिना नेशनल मूवमेंट वाला है वो वाला मॉडर्न है, यानी यहाँ पर हम लोग मॉडर्न में ही शामिल होने वाले नेशनल मूवमेंट को अलग से काउंट किए हैं। उसका कारण ये है कि ये जब हम अलग तरीके से देख लेंगे तो उससे हमें ये समझ में आ जाएगा कि पढ़ने की दृष्टि से क्या इंपॉर्टेंट है, इसी वजह से हमने इसको अलग-अलग करके लिखा हुआ है। यहाँ पर आप मॉडर्न से देखेंगे तो अच्छा खासा वेटेज है, उसके बाद नेशनल मूवमेंट पे यदि आप आ गए तो वहां पर इससे भी ज्यादा वेटेज है, आठ नौ छह आठ दस, यानी अच्छा खासा वेटेज हमें नेशनल मूवमेंट से देखने को मिलता है। तो इसका एक जाहिर से बात है, सामान्य जो कंक्लूजन हम लोग निकाल सकते हैं, जो निष्कर्ष निकाल सकते हैं, वो ये कि हिस्ट्री में एंशियंट और मिडिवल तो लगभग बराबर की अवस्था में रहते हैं, परंतु मॉडर्न इन दोनों से ज्यादा महत्वपूर्ण है और नेशनल मूवमेंट उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो इस हिसाब से नेशनल मूवमेंट को आप सबसे पहले टारगेट कर सकते हैं। दूसरी बात, अगर आप केवल मॉडर्न ही पढ़ लेंगे, आप सोचिए एंशियंट एंड मिडिवल, इसका यदि आप सिलेबस देखेंगे मॉडर्न के हिसाब से तो सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका यही ज्यादा हो जाता है, परंतु वेटेज के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो ये इससे ज्यादा हो जा रहा है। यानी कि जहां पर हमें कम पढ़कर ज्यादा अंक मिल सकते हैं उस पर हमें पहले फोकस करना जरूरी है। तो ये एक सामान्य सी बात रही जो हमें हिस्ट्री के अवलोकन से समझ में आई। आगे बढ़ते हैं, दूसरे सब्जेक्ट्स पर बात करते हैं और अगला सब्जेक्ट जो है वो है ज्योग्राफी का, Indian geography, world geography, environment. ठीक है, इंडियन ज्योग्राफी से आप देखेंगे तो चौदह नंबर, सोलह नंबर, बारह नंबर, चौदह, पंद्रह, इतने अंकों का यहाँ पर वेटेज इंडियन ज्योग्राफी का है। वही बात करें अगर वर्ल्ड ज्योग्राफी का, तो वर्ल्ड ज्योग्राफी में आप देखेंगे आठ नंबर, चार, तीन, छह, आठ, और ये भी जो आठ हैं वर्ल्ड ज्योग्राफी में जो आजकल का जो ट्रेंड चल रहा है उसमें अच्छा खासा वेटेज आपका मैपिंग ले लेता है। तो वर्ल्ड ज्योग्राफी में मैपिंग का भी ठीक ठाक वेटेज रहता है, यानी आठ में से आप देखेंगे तो लगभग तीन से चार प्रश्न आपके केवल मैपिंग से ही होंगे। यहाँ पर आप चार में देखेंगे तो हो सकता है दो प्रश्न मैपिंग से ही हो। ये मैपिंग का मतलब जैसे मान लीजिए कि कोई यदि प्रश्न पूछा गया कि ये वाला पर्वत कहाँ पर है, किस देश में है, तो ये आपको मैपिंग की जो हमारी क्लास चल रही है उसमें वो चीज बाकायदा कराई जा रही है, सारी चीजें उसमें क्रम बाई क्रम सभी चीजें कराई जा रही हैं। तो उससे आप समझ लीजिए कि वर्ल्ड ज्योग्राफी का वेटेज कंपेरेटिवली इंडियन ज्योग्राफी से कम है, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें एनवायरनमेंट की, तो एनवायरनमेंट एक दिलचस्प विषय यहाँ पर समझ में आता है, क्योंकि यहाँ पर जो एनवायरनमेंट के पूछे जाने वाले प्रश्नों की प्रकृति है वो दरअसल रिपीटेटिव ज्यादा है, और पीसीएस की अपेक्षा यहाँ पर जो प्रश्न एनवायरनमेंट से पूछे जाते हैं वो जनरली इजी पूछे जाते हैं पीसीएस की तुलना में, ठीक है। और रिपीटेटिव ज्यादा पूछे जा रहे हैं, यानी दोहराव बहुत ज्यादा होता है प्रश्नों का एनवायरनमेंट के केस में। तो इसमें यदि हम लोग देखें तो यहाँ से सात नंबर, सात, पांच, छह, सात, यानी ऑन एन एवरेज यहाँ पर लगभग सात नंबर का हमें एनवायरनमेंट देखने को मिलता है, ठीक है। इस लिहाज से यदि आप बात करें तो अगला हमारा जो कंक्लूजन है वो ज्योग्राफी के संबंध में यह है कि ज्योग्राफी में वर्ल्ड ज्योग्राफी उससे ज्यादा पूछा जाता है एनवायरनमेंट, ठीक है। अब सिलेबस के हिसाब से यदि आप देखेंगे, सिलेबस के हिसाब से तो यहाँ पर एनवायरनमेंट से ज्यादा सिलेबस है वर्ल्ड ज्योग्राफी का, ठीक है। परंतु नंबर के हिसाब से देखेंगे तो नंबर के हिसाब से एनवायरनमेंट ज्यादा हो जा रहा है वर्ल्ड ज्योग्राफी से, ठीक है। तो मतलब आपको इन दोनों में किसे प्रायोरिटी देनी है आप खुद ही समझ गए होंगे। और इसके भी आगे यदि हम लोग देखें कि वर्ल्ड ज्योग्राफी में अगर हम लोग इसका मैपिंग का पोर्शन अलग कर दें तो वर्ल्ड ज्योग्राफी वास्तव में जो कॉन्सेप्चुअल वहां से चीजें होती हैं, कॉन्सेप्ट्स वगैरह ज्यादा होते हैं वर्ल्ड ज्योग्राफी में, वो वास्तव में उतने यहाँ पर इस परीक्षा में पूछे जाते नहीं है। जितनी भी तथ्यात्मक चीजें हैं वो ज्यादातर आपकी मैपिंग में ही कवर हो जाती हैं। तो मैपिंग में जो भी तथ्यात्मक चीजें होती हैं वो सभी आपकी अलग यदि कर दें तो वर्ल्ड ज्योग्राफी के कॉन्सेप्ट्स की और भी कम महत्ता है यहाँ पर। तो इसलिए आप ये समझ सकते हैं कि जो जैसा कि मैंने पिछली बार भी बात की कि आपको यहाँ पर स्मार्ट स्ट्रेटजी इसकी जरूरत क्यों है, ये आपको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि यहाँ पर समय जब कम हो और सिलेबस हो ज्यादा तो ऐसे केस में अगर आप स्मार्ट स्ट्रेटजी नहीं फॉलो करेंगे तो फिर आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। आप समझिए, मान लीजिए रुई है, रुई जो है बहुत ज्यादा मात्रा में आपके सामने है और आपको उसे अगर कैरी करना है, उसको कहीं ले जाके रखना है, आप अगर स्मार्टली उसको चाहेंगे रखने को तो फिर आप उसको थोड़ा सा पानी डाल के भिगा देंगे और फिर उसको उठा लेंगे तो वो आपके लिए आसान हो जाएगी, कहीं पर रखना आसान हो जाएगा। परंतु यदि आप उसको इसी प्रकार से ले जाएंगे तो वो हल्का जरूर रहेगा, परंतु ले जाना दुष्कर रहेगा। तो इस वजह से थोड़ी सी स्मार्ट स्ट्रेटजी से आपका काम काफी बन सकता है। यहाँ पर जो सिलेबस है वो वास्तव में रुई के पहाड़ जैसा ही बहुत बड़ा है, परंतु उसमें से यदि हम लोग ये सोच लिए कि कौन सा महत्वपूर्ण सेक्शन है और किसको हमें किस क्रम में पढ़ना है, अगर हम लोग वो क्रम अच्छे से समझ लिए तो निश्चित तौर पर आपकी तैयारी बेहद ही आसान होने वाली है।
आगे समझ लीजिए, इसके अलावा एक यहाँ पे टॉपिक आता है census and urbanisation, which is basically a part of geography, ठीक है। लेकिन इसको हम लोग अलग से इसलिए लिखे हैं क्योंकि आपके सिलेबस में भी ये दरअसल अलग से ही दिया हुआ है, और यही कारण है कि यहाँ पर जो पूछे जाने वाले प्रश्नों की संख्या है वो अच्छी खासी है। पांच प्रश्न, पांच, बारह, बारह, पांच, आप देखिए, और ये जो पांच पांच है इससे दरअसल एक इंडिकेशन हमें और मिलता है। वो इंडिकेशन ये मिलता है कि यहाँ पर जो सेंसस है, सेंसस दरअसल अब पूछा जाना इसमें कम हो गया है, क्योंकि हमारा सेंसस का जो आंकड़े हैं वो काफी पुराने हो गया। सेंसस का मतलब जिसे हम लोग जनगणना बोलते हैं, तो जनगणना और नगरीकरण, जनगणना के आंकड़े आंकड़े इस समय पुराने हो गए हैं काफी, नवीनतम वाला अभी हुआ नहीं है जो 2021 में होना था। इस वजह से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो इसका वेटेज है वो भी घट गया है। जहां 2017 में, 2016 में ये 12-12 नंबर का पूछा गया है, वो भी 2017 में तो 12, शायद 11 या 12 पूरे के पूरे ही आपके जनगणना से ही थे। तो जनगणना का वेटेज अब घट के दो या तीन प्रश्न का ही हो गया है, जिसका नेचर भी, जिसका मतलब भी आप ऑब्वियसली समझ ही पा रहे होंगे, क्योंकि ये जनगणना हो गई है काफी पुरानी। अर्बनाइजेशन एक ऐसा चैप्टर है जो कि आपका बेसिकली तीन से चार पेजेस में दिया रहता है, केवल तीन से चार पेजेस में, और उससे यदि आपको एक या दो प्रश्न भी मिल जा रहा है तो जिस चीज को पढ़ने में आपको दो घंटा लगना है, एक घंटा लगना है, उससे अगर आपके एक या दो नंबर पक्के हो जा रहे हैं तो समझ लीजिए कितना महत्व का विषय है। अब कई लोग कहेंगे कि इसको हमें समझने की आवश्यकता क्या है, ये सभी समझने की नहीं, ये रटने वाली चीज है। इसका पीडीएफ आपको मैं अपने ऐप पर एक अलग से हम लोग एक प्लेलिस्ट क्रिएट कर रहे हैं, उसके अंदर इसको डलवा देंगे, ये सारे पीडीएफ वहां पर अवेलेबल हो जाएंगे। जिसको तनिक भी प्रॉब्लम आए वो चैट में जाके पूछ सकता है, उसको वहां पर जवाब भी दे दिया जाएगा कि ये कहां पे मिल रहा है। लेकिन आप समझिए कि ये जो ये दरअसल जो भी चीज लिखी हुई है इसको तो आपको रट जाना चाहिए कि कौन से विषय से कितने नंबर पूछे जाते हैं, और ये यदि रट जाएगा तो आप उसका महत्व भी समझ पाएंगे कि किस विषय का कितना महत्व है और किस विषय के किस पोर्शन का कितना महत्व है। ये भी हम लोग अपने अपकमिंग वीडियोस में बता ही रहे होंगे। आगे देखते हैं इंडियन पॉलिटी की यदि बात करें तो इंडियन पॉलिटी यहां पर पूछी जाती है लगभग छह नंबर, नौ नंबर, सात नंबर, पांच नंबर, आठ नंबर। ऑन एन एवरेज बात करें तो लगभग यहां पर सात नंबर की इंडियन पॉलिटी पूछी जाती है। और ये सात नंबर की जो पॉलिटी पूछी जाती है, ये आप सोचिए इसका जो वेटेज के हिसाब से जो तुलना की जा सकती है वो इन्वायरमेंट से की जा सकती है, ठीक है। इन्वायरमेंट से भी लगभग आपको सात नंबर के ही करीब एवरेज दिखता है। इन्वायरमेंट भी सात नंबर, पॉलिटी भी सात नंबर, इन्वायरमेंट है इतना, पॉलिटी है इतना। आप समझ सकते हैं सारी चीजें कि निष्कर्ष के रूप में आप क्या निकाल रहे हैं कि पॉलिटी को पॉलिटी महत्वपूर्ण है, परंतु एनवायरनमेंट उससे कंपैरेटिवली ज्यादा महत्वपूर्ण है। दूसरी बात, अच्छी बात यह है कि पॉलिटी में जो नेचर ऑफ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो थोड़े इजी टाइप के पूछे जाते हैं और रिपीटेटिव पूछे जाते हैं। जिनमें भी मैं अलग से बता रहा हूं कि रिपीटेड पूछे जाते हैं, मतलब वहां पर रिपीटेड क्वेश्चंस के पूछे जाने की संख्या है ज्यादा। ठीक है, नॉर्मली यदि हम लोग देखें तो यहां पर जो रिपीटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो लगभग 40% क्वेश्चंस रिपीटेड पूछे जाते हैं। ठीक है, और ये 40% पहले ऐसा नहीं था, 2017 के पहले ये 60-70% भी हो जाते थे, परंतु अब जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वो लगभग 40% क्वेश्चंस डायरेक्टली पूछे जाते हैं, रिपीटेड यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। और यदि इनडायरेक्टली भी हम लोग देखें तो ये लगभग आपका बैठ जाता है करीब करीब 50% से भी ऊपर, 50% से भी ऊपर, यानी इनडायरेक्टली मतलब कोई प्रश्न पूछा गया उसके ऑप्शंस जो दिए गए उन्हीं में से अगली बार कोई प्रश्न बना दिया गया, या फिर उसी प्रश्न से मिलता जुलता कोई प्रश्न बना दिया गया। ये सभी इनडायरेक्टली आप रिलेटेड कर सकते हैं, ये हम लोग अपनी एमसीक्यूज वाली क्लास में डिस्कस करेंगे। खैर अभी देखिए कि यहाँ पर जो पॉलिटी से पूछा जा रहा है उसमें रिपीटेड क्वेश्चंस काफी पूछे जाते हैं, इसलिए आपको कैसे इसको तैयार करना है ये हम लोग अपनी आगे की वीडियोस में जब पॉलिटी पर डिस्कशन कर रहे होंगे तब हम लोग इसको समझेंगे। अभी बात करते हैं इकोनॉमी की, और इकोनॉमी से यदि बात करें तो यहाँ पर क्या वेटेज है इसको भी समझ लेते हैं थोड़ा। इकोनॉमी में देखिए, इकोनॉमी यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन उभर के इसलिए नहीं आ पाता है क्योंकि यहाँ पर एक तो वेटेज इसका बहुत ज्यादा नहीं है। आप देखिए 8 नंबर, 6 नंबर, 5 नंबर, 11 नंबर, 9 नंबर, और स्पेशली अगर हम लोग बात करें तो ये वाला जो ट्रेंड है, इधर का ट्रेंड, ये हमें ज्यादा हमारे अप्रोच के करीब ले जाता है, समझ के लिए करीब ले जाता है, क्योंकि ये वाला जो ट्रेंड है ये दरअसल 2017 के पहले जो यूपीपीएससी की परीक्षा होती थी उसमें और 2017 के बाद में आप देखेंगे कि एक पैराडाइम शिफ्ट आया है पेपर को कंडक्ट कराने में। उसके पहले रिपीटेड प्रश्न काफी पूछे जाते थे, अब रिपीटेड नहीं पूछे जाते हैं। उसके पहले पेपर लेट लपेट बहुत ज्यादा होता था, अब सम, मतलब काफी हद तक ये चीजें कम हो गई हैं। तो कुछ हद तक चीजें सुधरी भी हैं, कुछ हद तक बिगड़ी भी हैं, लेकिन एक शिफ्ट तो हुआ है, ये तो आप मानेंगे। 2017 के बाद एक विभाजक रेखा आप इस प्रकार से खींच सकते हैं। और इस हिसाब से यदि देखा जाए तो इकोनॉमी का जो पोर्शन है उसमें आप देखिए 8, 6 और 5 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट यहां पर ये सेक्शन इसलिए नहीं हो जाता है क्योंकि इसमें जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं, इकोनॉमी के जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं, वो कॉन्सेप्ट से प्रश्न कम पूछे जाते हैं। जो लोगों को अक्सर परेशान करते हैं वो कॉन्सेप्ट से प्रश्न यहां पर कम पूछे जाते हैं।
और करंट अफेयर्स से लगभग अगर आपका आठ नंबर का पूछा जा रहा है तो आप ये मान के चलिए तीन नंबर तो आपका डायरेक्टली और indirectly related to current affairs ही होगा। छह में से एक दो नंबर आपका करंट अफेयर्स से ही रिलेटेड होगा। उसके अलावा भी आप देखेंगे ये जो पांच नंबर यदि इसमें भी बचा तो उसमें भी आप देखेंगे एक या दो नंबर गेस कर पाना बहुत मुश्किल नहीं होता है। एक आपका जैसे फॉर एग्जांपल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से होता ही होता है, एक आपका आर्थिक योजनाओं से होता ही होता है। तो ऐसे करके कुछ एक उसमें भी सेक्शंस हैं जिनसे आपको स्कोर करना मुश्किल नहीं होगा। वो जब हम लोग इकोनॉमी पर बात करेंगे तब उस पर और तफसील से बात कर रहे होंगे। अभी बढ़ते हैं इसके आगे और फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो की बात करते हैं। फिजिक्स जो यहाँ पर विषय है उसमें देखते हैं तीन तीन चार चार दो, तो वही केमिस्ट्री का दो चार तीन तीन पांच। तो यहां पर आप देखेंगे कि फिजिक्स और केमिस्ट्री का लगभग बराबर महत्व है जैसा कि आपका एंशिएंट और मिडिवल का है। अमूमन जो एग्जाम्स होते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, उसमें आप देखेंगे कि केमिस्ट्री से ज्यादा महत्वपूर्ण फिजिक्स हो जाती है और वहां पर वेटेज उसका ज्यादा होता है। परंतु यहां पर RO/ARO में पिछले वर्षों के पैटर्न को समझ के हमें यह समझ में आता है कि फिजिक्स और केमिस्ट्री लगभग बराबर हैं, परंतु बायो का वेटेज जो है वो हमेशा इन दोनों से ज्यादा ही रहता है। आप देख सकते हैं चार चार नौ नंबर, नौ नंबर, चार नंबर, तो ये जो नौ नौ नंबर है, आप समझिए ये सारी जो स्ट्रेटजी है इसके हिसाब से यदि आप प्रिपरेशन करेंगे तो आपको क्या पहले उठाना चाहिए आप समझ ही रहे होंगे। तो इसलिए आप इसको अच्छे से कवर कीजिए, पहले और बाद का विषय नहीं, मेन ये है कि इसको आप अच्छे से रिवीजन कीजिए। यानी अगर आप इन दोनों का रिवीजन करेंगे मान लीजिए दो बार, तो इसका कीजिए चार बार, ठीक है। उसके बाद यूपी स्पेशल है उसका कीजिए दस बार रिवीजन, रीजनिंग है उस पर प्रैक्टिस आप कीजिए लगभग आठ बार। तो ये सभी महत्व होता है किसी भी विषय का जो कि यहां से आपको डिसाइड होगा। इसीलिए मैंने आपको कहा कि रणनीतिक रूप से ये वीडियो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। और इसमें यदि हम लोग बात करें आगे कंप्यूटर्स, कंप्यूटर्स भी आप में थोड़ा बहुत पूछा जाता है, कभी दो नंबर का जीरो दो जीरो जीरो इस प्रकार से, तो इसको आप लोग इग्नोर ही कर देंगे क्योंकि यहाँ पर फालतू में उतना ज्यादा पढ़ने की आवश्यकता है नहीं। एक दो नंबर का जो पूछा जाता है वो सामान्य ज्ञान पर आधारित ज्यादा होता है। यूपी स्पेशल की बात करें तो यहां पर आ गया है सभी विषयों का दादा, जो कि आपको किसी भी कीमत पर छोड़ना है ही नहीं। वो क्यों नहीं छोड़ना है? क्योंकि ये जो यूपी स्पेशल है ये वास्तव में एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि बहुत कम सिलेबस है। आप वास्तव में देखेंगे तो इसका बाकी सभी की तुलना में, आप केवल एंशिएंट हिस्ट्री का सिलेबस उठा लीजिए तो उसकी तुलना में भी यूपी स्पेशल में हम लोग को उतना ज्यादा नहीं पढ़ना रहता है। और यहां से जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो अच्छा खासा उसका वेटेज होता है। अब इसको तैयार करने की क्या रणनीति होती है वो भी हम आपको बताएंगे, लेकिन अभी बात करते हैं कि ये जो 20 नंबर, 16 नंबर, 17 नंबर, 9 नंबर, 12 नंबर, इतना ज्यादा वेटेज केवल एक सब्जेक्ट ले रहा है, तो इसको हम लोग एक दो तरीके से नहीं बल्कि चार से पांच तरीके से इसको हम लोग डील करेंगे। न केवल हम लोग क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे बल्कि क्लासेस भी उसकी, जैसे अभी आपकी चल ही रही है, ललित सर उसकी क्लासेस भी ले रहे हैं, और उसके साथ ही में हम लोग जो फैक्ट शीट देते हैं, फैक्ट शीट के माध्यम से आप उसके फैक्ट्स भी डेली बेसिस पर कवर करते चल रहे हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आप डेली बेसिस पर कवर करते चल रहे हैं, जो हम लोग पीवाईक्यू पीडीएफ दे रहे हैं। तो इस प्रकार से देखिए हम लोग मल्टी डायमेंशनल अप्रोच के साथ में यूपी स्पेशल को कवर कर रहे हैं, क्योंकि इसकी महत्ता हमारे इस परीक्षा में बहुत ज्यादा है। उसके बाद यदि हम लोग बात करें रीजनिंग की, रीजनिंग देखिए एक ऐसा विषय है जिसमें यहां पर 12, 15, 16, 15, 15, आप ऑन एन एवरेज देखेंगे तो लगभग 13 से 14 नंबर की रीजनिंग यहां पर पूछी जा रही है। उतना बना हुआ है, तय है एकदम। और उसमें आप देखिए तो रीजनिंग में जो 12 से 14 नंबर का पूछा जा रहा है वो पूरी रीजनिंग से नहीं पूछा जा रहा है, बल्कि कुछ ही चैप्टर से पूछा जा रहा है। और जल्दी हम उसका भी बताएंगे आपको कि रीजनिंग कौन कौन से चैप्टर से पूछी जा रही है, किन किन चैप्टर्स को ही आप प्रिपेयर कर लें, उतने ही से आपके ये 12 के 12 भी पूरे हो सकते हैं। और इसमें भी यदि हम लोग बात करें तो यहाँ पर देखिए कई लोग, कई चैनल्स पे मैंने देखा है कि वो रीजनिंग के साथ में मैथ्स भी पढ़ा रहे हैं। ठीक है, वो मैथ्स भी पढ़ा रहे हैं क्योंकि दरअसल उन लोगों ने उतना एनालिसिस शायद नहीं किया होगा, या फिर जो भी एग्जाम आता है उसी धुन में वो हर एग्जाम पर वीडियो बनाने लगते हैं। ठीक है, और स्टूडेंट्स को भी क्या है, वो फ्री में वीडियो मिल रहा है तो वो अपना पढ़ लेते हैं, उनको लगता है कि फ्री वाला तो सब अच्छा ही होगा, तो इसलिए मैथ्स भी वो साथ में पढ़ा रहे हैं। जबकि आपको पता होना चाहिए कि मैथ्स यहाँ पर ना तो आपके सिलेबस में है ना यहाँ पर पूछा जाता है। हाँ, ये जरूर है कि यहाँ पर जो ये 2014-2016 का पेपर था उसमें मैथ्स के कुछ क्वेश्चंस दिए गए थे, परंतु उसके बाद से यहाँ पर कोई भी ऐसा प्रश्न नहीं दिया गया है मैथ्स का। यहाँ पर भी जो मैथ्स के क्वेश्चन थे उसमें मैथमेटिकल रीजनिंग वाले प्रश्न ज्यादा थे, जैसे मान लीजिए आयु संबंधी प्रश्न जो आपका मैथ्स में भी कॉमन हो जाता है और रीजनिंग में भी कॉमन हो जाता है। परंतु यदि आप इनको देखेंगे रीजनिंग का वैसे, तो यहां पर अब ऐसे कोई भी प्रश्न मैथ्स वाले नहीं पूछे जा रहे हैं, जो कि आप लोगों में से कई लोगों के लिए एक राहत का विषय हो सकता है, क्योंकि जनरली ये देखा जाता है कि मैथ्स से लोगों को थोड़ा डर लगता है, जबकि रीजनिंग कंपैरेटिवली बहुत आसान है। जल्दी हम लोग उसकी क्लासेस भी यूट्यूब पर शुरू करेंगे, जिसके माध्यम से आप लोग इसमें महारत हासिल कर सकते हैं। ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करवाई जाएगी, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस आप कर लेंगे उतना ही आप समझ लीजिए यहाँ पर 13 से 14 नंबर आप यहाँ पर फिक्स कर लेंगे, और ये एक बहुत बड़े संख्या है। आप सोचिए पूरी एंशिएंट हिस्ट्री, पूरी मिडिवल हिस्ट्री, ये दोनों जब आप पढ़ लेंगे, जब आप पूरी पॉलिटी पढ़ लेंगे, इकोनॉमी पढ़ लेंगे, इन दोनों दोनों में यानी पॉलिटी इकोनॉमी या एंशिएंट मिडिवल, ये दोनों यदि आप पढ़ लेंगे तब भी आपका इतना स्कोर नहीं बनेगा जितना आप रीजनिंग के कुछ चैप्टर्स की प्रैक्टिस करके कर लेंगे। इसलिए रीजनिंग यहां पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर के रूप में आता है। उसके बाद बात करते हैं करंट अफेयर्स की।
और करंट अफेयर्स जो वास्तव में एक विषय है वो इतना महत्वपूर्ण विषय है यहाँ के लिए कि आप देखिए 16 नंबर, 25 नंबर, 23 नंबर, 12, 15 नंबर, 22 नंबर, इस प्रकार का यहाँ पर पूछा जाता है करंट अफेयर्स। और करंट अफेयर्स की यदि हम लोग देखें तो यहाँ पर आप अगर पाएंगे तो यहाँ पर जो करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, साल भर की करंट अफेयर्स पूछी जाने, डेली बेसिस पर कवर करने से ज्यादा बेहतर है कि आप लोग इसे मंथली बेसिस पर कवर करें। डेली बेसिस पर केवल वही लोग कवर करें जिनके बाकी सारे विषय तैयार हो गए हैं, उनके लिए डेली बेसिस वाला फॉलो करने के लिए बहुत अच्छा है, वो उसको कर सकते हैं, किसी भी चैनल से कर सकते हैं। परंतु जिन भी लोगों के अभी GS के कोई विषय बाकी है और हिंदी का कोई विषय बाकी है, वो लोग इसमें अभी अपना समय जाया ना करें, मंथली बेसिस पर आप कवर करें। कौन सी मैगजीन से करना है, कैसे करना है, ये ऑलरेडी मैंने अपने एक वीडियो में बता रखा है, करंट अफेयर्स के बारे में सब कुछ करके उसका टाइटल है आई थिंक, और वो आप लोग जाके देख सकते हैं। उस वीडियो में करंट अफेयर्स के बारे में सब कुछ बहुत तफसील से बताया गया है। आगे बात करते हैं मिसलेनियस। मिसलेनियस यानी विविध, और विविध का मतलब जो भी चीजें एक्स्ट्रा बच जाती हैं, जो इन सभी में किसी भी खांचे में नहीं समा पाती हैं, उसको हम लोग विविध के तौर पर जानते हैं। और इसमें बेसिकली फैक्चुअल जो इंफॉर्मेशन होती है, फैक्ट्स वगैरह कई ऐसे होते हैं, या फिर कुछ योजनाएं वगैरह हो गई, कुछ ऐसे संगठन हो गए, तो इससे रिलेटेड जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो भी ठीक ठाक पूछे जाते हैं। तेरह नंबर, सात नंबर, जीरो, आठ, सात, इस प्रकार के कुछ यहां से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। और इसको तैयार करने के लिए बेसिकली जो हम लोग तो अपने स्तर पे ये कर रहे हैं कि जो हमारा बैच है GS बैच का, उसमें हम लोग फैक्ट शीट के आधार पर ये फैक्ट्स को बहुत अच्छे से कवर करा रहे हैं डेली बेसिस पर। बाकी अन्य लोग भी यदि चाहें तो वो टेबल्स जो भी विभिन्न बुक्स वगैरह में होती हैं, लूसेंट में होती हैं, उनको अच्छे से तैयार कर लें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं कुछ और कंक्लूजन। ये तो हम लोगों ने देख लिया था। साइंस में जैसे है तो साइंस में फिजिक्स और केमिस्ट्री लगभग बराबर महत्व का है, परंतु बायो यहाँ पर इन सभी से ज्यादा महत्व का है। उसके अलावा आप देखेंगे रीजनिंग बहुत महत्वपूर्ण है, यूपी स्पेशल बहुत महत्वपूर्ण है, करंट अफेयर्स बहुत महत्वपूर्ण है। इन तीनों को आप ये मान के चलिए ये एक ऐसा सेक्शन है जिस इन तीनों को आपको बहुत अच्छे से तैयार करना है, और ये तीनों जो आपका वेटेज बनाएंगे वो लगभग आपका 50 से बावन नंबर का वेटेज आपका यही तीन विषय बना देंगे, रीजनिंग, यूपी स्पेशल और करंट अफेयर्स। इसलिए आप समझ लीजिए कि किसको बहुत अच्छे से हमें कवर करना है। करंट अफेयर्स के बारे में सारा कुछ ऑलरेडी हमारे चैनल पर अवेलेबल है, करंट अफेयर्स की क्लासेस भी चल रही हैं ऐप पर, तो वहां से भी आप इसको देख सकते हैं। उसके बाद यहां पर देखिए कि आ, जो लगभग 40% क्वेश्चन जो है वो रिपीटेड यहाँ पर पूछे जाते हैं। आप ये समझिए कि इनमें से कई सारे विषय ऐसे हैं जैसे करंट अफेयर्स को लेकर के अच्छे खासे मतलब ये इसमें गुमराह किया जाता है, या फिर रीजनिंग के लिए लोग मैथ्स भी पढ़ा रहे हैं, तो इस तरह से फ्री में जो चीजें मिलती हैं उसमें कई सारी चीजें ऐसे गुमराह की जाती हैं और वो उनका अपनी स्ट्रेटजी होती है, अपना उनका चैनल होता है, उनको व्यूज चाहिए, वॉच टाइम चाहिए, तो ठीक है वो करते हैं। परंतु स्टूडेंट्स के लिए क्या बेनिफिशियल होता है, ये मैं आपको जो हमारी ये सीरीज है जिसमें हम लोग विभिन्न स्ट्रेटजीज को डिस्कस करेंगे RO ARO के प्रिपरेशन से related, completely dedicated to RO ARO preparation, वही ये सीरीज है हमारी। और इसमें हम लोग एक एक विषय पर बहुत अच्छे से चर्चा करेंगे कि वास्तव में आपको पढ़ना कितना है और कितना कम से कम आप करंट अफेयर्स पढ़ तो ले रहे हैं डेली बेसिस पर, डेली में आप तमाम जो है लगभग 15 से 20 फैक्ट्स कम से कम, कम से कम ये 15 से 20 फैक्ट्स होते हैं, इससे ज्यादा ही लगभग आपको डेली बेसिस पर कवर कराया जाता है। किसी भी चैनल के किसी भी वीडियो को फॉलो कर लें, इतना कवर कराया जाता है। और इतने को ही यदि आप 20 के हिसाब से ही रख लीजिए तो भी आपका ये लगभग 600 फैक्ट्स हो गया एक महीने का। आप इस हिसाब से 12 से मल्टीप्लाई कर लीजिए, देख लीजिए कितने सारे फैक्ट्स हो गया। और जबकि ये लोग 20 नहीं कवर कराते, 20 तो ये लोग न्यूज कवर कराते हैं, उसके बाद में उससे रिलेटेड पूरा उसकी इतिहास भूगोल सब कुछ बता देते हैं। उतना क्या पढ़ने की आवश्यकता है या नहीं है, या फिर अभी नहीं है। तो पढ़ने की आवश्यकता है, ज्ञान होना अच्छी बात है, वो आप पढ़ सकते हैं, लेकिन पहले जो हमारे subjects हैं उनको अच्छे से कवर कर लीजिए, उसके बाद आप उसको तफसील से एकदम सब्र के साथ में पढ़ सकते हैं, धैर्य के साथ में पढ़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप चाहते हैं एकदम सटीक तैयारी RO ARO की, तो फिर आप थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा कि क्या वो हमारे लिए उतना ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्या प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में वैसे प्रश्न बनते हैं या नहीं बनते हैं। बस इतना आप एनालिसिस कर लीजिए, आपका सारी की सारी तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी। तो चलिए आज के वीडियो में हम लोग यहीं पर इसको विराम देते हैं और जल्दी ही हम लोग अगली चर्चा इसमें आ, किसी और महत्वपूर्ण मुद्दे पर लेकर आ रहे होंगे, जिसमें हम लोग समीक्षा अधिकारी की बेहतरीन तैयारी, सटीक तैयारी कैसे कर सकते हैं उस पर बात कर रहे होंगे। चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।